मनोश बाचपई के करियर का पहला बड़ा रोल उनहें राम गुपाल वर्मा ने दिया सत्या के भीकु मात्रे ने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया मुंबाई का किंग कौन भीकु मात्रे सत्या का ये डायलॉग तो सुना ही होगा अगर नहीं सुना तो फिल्म का गाना सपनी में मिलती है तो जरूर सुना होगा कुछ समय पहले ही इसे recreate किया गया है इसमें कुछ सेकिंड के लिए मनोज बाजपई भी दिखते हैं चुकि ये राम गोपाल वर्मा के फिल्म का गाना है तो जाहिर है रामो को ये पसंद नहीं आएगा कि उनकी फिल्म के साथ छेड़ शाड़ हूँ शायद ऐसा ही हुआ और रामो ने मनोज बाजपई को फोन करके डांटा कि उन्होंने इस रीमिक्स वर्जन में काम क्यूं किया ऐसा सुचित्रा त्यागी को दिये इंटर्व्यू में मनोज ने खुद बताया है उन्होंने कहा कि वो आप भी उनको पहला बड़ा ब्रेक देने वाले रामू के टच में हैं मैं उन्हें अपने करियर का श्रेय देता हूँ हम अब भी टच में हैं कई बार वो मुझे सرف गाली देने के लिए कॉल करते हैं मैंने अभी एक सपनों में मिलती है गाने का म्यूजिक वीडियो किया है मैंने ये सिर्फ भल मनसाहत में एक फेवर की तौर पर किया रामु ने मुझे कॉल किया और कहा कि तुमने क्या किया ये अच्छा नहीं है मैंने कहा कि रामू कभी अभी आपको दोस्तों के लिए कुछ चीजें करने पड़ती है रामू ने कहा कि वो ये सब समझते हैं कि कुछ काम दोस्तों के लिए भी करने पड़ते हैं फिर भी उन्होंने मनोज को डांटा जो सपने में मिलती है गाने को recreate किया गया है उसे गुलजार ने लिखा और वशाल भारदवाज ने संगीत दिया आशा भोसले और सुरेश वाडेकर ने इसे काया है जब वो इसे गाते हैं नाचने का मन करता है जैसे ही ढोल के साथ सीटी बचते हुए गाना शुरू होता है पैर ठिरकने लगते हैं उपर से सभी कलाकारों का डांस मेरा तो ये पढ़ते पढ़ते ही नाचने का मन हो गया जादू है उस गाने में कूडी मेरी गाने को रीक्रियेट किया गया है विनोद भानुशाली की कंपनी हिज्ज म्यूजिक ने नए लिरिक्स लेके हैं कुमार ने और म्यूजिक दिया है लीजो जॉर्ज और डीजे चेतस ने गाया है ध्वनी भानुशाली और यश नार्विकर ने इसे डिरिक्ट किया है कुरियोग्रफर गणी शाचार्य ने इसमें डांस करते हुए नजर आ रहे हैं ध्वनी भानुशाली और अभिमन्यो दसानी साथ ही अपने मुंबई के केंग मनोज बाचपई भी आखिर में के करीब भी नहीं ठेहरता इस पर मनोज बाचपई को डांट पढ़ना स्वभाविक था राहू ने ठीक ही किया जोक सपाट आप जाकर सत्या का औरिशनल गाना जरूर सुनिये आपके लिए तमाम चानकारी लेकर आयते मेरे साथ ही अनुभव मैं हूं गर्मा आप देख रह और किताब आला जैसे कई शोज ललन टॉप के हमसाब एंकर्स हर हफते आपसे करेंगे लाइब चैट देंगे आपके सवालों के जवाब ललन टॉप के निउजरूम में क्या होता है अर्ली एक्सेस ब्लॉग में दिखेगी निउजरूम की रोचक जानकारी और उठा पटर ये मेंबर्शिप लेने के बाद सिने सन्यासी समेथ कई नए नवेले पॉड़कास्ट भी आप सबसे पहले सुन पाएंगे जो हमारे नए शोज प्रस्तावित हैं उस पर भी आपकी राय ली जाएगी खास तोर पर क्योंकि आप हैं हमारे प्रीमियम व्यूवर इसके आप youTube के चैट और Comment section में कर पाएं, इस इस मदेग के लिए क्या करना होगा, इस जुढाव के लिए क्या करना होगा जाना होगा है ललन टॉप के YouTube चैनल पर आँज यूट्यूब बटन को प्रेस करना होगा